एक बहुत अच्छी कॉन्सेप्चुअल प्रॉब्लम है, तो आइए इसको समझते हैं। देखिए यहाँ पर आपको गिवन है एक रोप जिसकी लेंथ एल है और ये एक फ्रिक्शनलेस हेमिस्फीयर पर मोशनलेस है। अब इसका एक एंड पॉइंट इस हेमिस्फीयर के टॉप पोजीशन पर है, साथ ही आपका जो हेमिस्फीयर है वो ग्राउंड के साथ रेस्ट में है, इसको एक फिक्स कर दिया गया है। आपको बताना है किस पॉइंट पर रोप में सबसे ज्यादा टेंशन होगी जैसे ही इस रोप को रिलीज किया जाता है। आई होप क्वेश्चन आप समझ गए। आइए थोड़ा सा इसको डीप पे समझते हैं ताकि अच्छे से सॉल्यूशन कर सकें। ओके, ठीक है। यदि आप ध्यान दें तो यहाँ पर जो रोप की दोनों एंड हैं, इन दोनों एंड पर क्या होना चाहिए, टेंशन की वैल्यू होनी चाहिए आपकी जीरो। तो ऐसा क्यों? तो देखिए टेंशन होने के लिए कभी भी दो फोर्स होने चाहिए अपोजिंग डायरेक्शन में, राइट। अब यदि आप दोनों पॉइंट्स को देखो तो इसमें केवल आपको एक ही डायरेक्शन में फोर्स मिल रहा होगा, दूसरे डायरेक्शन में कोई भी अपोजिंग फोर्स है ही नहीं, तो यहाँ पर टेंशन दोनों ही पॉइंट्स में मिलेगी जीरो, बट बीच में कोई ना कोई टेंशन होगी, राइट ना। तो यदि आप ध्यान दो तो आप एक एंड से दूसरे एंड तक जाओगे तो पहले टेंशन बढ़ेगी, फिर घटना शुरू हो जाएगी ताकि जीरो से जीरो तक ही पहुंच जाए, राइट। अच्छा, तो आपको इस बीच में कोई एक ऐसा पॉइंट मिलेगा जहां पर टेंशन मैक्सिमम होगी और आपको वही बताना है। क्लियर है? अब इसको आगे कैसे सॉल्व करें, तो जाहिर सी बात है हम लोग क्या करेंगे, छोटा सा एक एलिमेंट लेंगे, ठीक है ना। तो हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर एक एंगल थीटा पर जो कि वर्टिकल से एंगल है, हम यहाँ पर एक छोटा सा एलिमेंट लेते हैं, ठीक है। इसकी लेंथ क्या हो जाएगी dx, और यहाँ पर आपकी dx की वैल्यू आ जाएगी r into D theta. Clear इसी बात। इसका मास मान लेते हैं dm, इसकी वैल्यू हो जाएगी, देखो यहाँ पर जो आपकी रोप है ना यूनिफॉर्म मास की है, राइट। हम लोग मान लेते हैं मास पर यूनिट लेंथ है आपका लैम्डा, तो इसकी मास हो जाएगा लैम्डा इंटू डी एक्स, जिसकी वैल्यू आप लिख सकते हो लैम्डा आर डी थीटा। यहाँ तक क्लियर है। अब इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं, राइट ना। तो यदि आप यहाँ पर ध्यान से देखो तो ये रहा आपका ऐसे एंगल थीटा, यहाँ पर आपका एक एलिमेंट, ठीक है। इस एलिमेंट का वेट किधर है, नीचे, यानी कि डी एम इंटू जी, ठीक। और इस डायरेक्शन में आपको मिलेगा क्या, एक टेंशन और एक इस डायरेक्शन में टेंशन, राइट। तो यहाँ पर मान लेते हैं टेंशन टी, इधर कितनी हो जाएगी T plus D T, okay. और इस वेट का कंपोनेंट भी आपको इस डायरेक्शन में मिल जाएगा कितना, D M G sine theta, right. अब आप देख पा रहे हो यहाँ पर इम्बैलेंस फोर्स है, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको एक एक्सेलरेशन मिलेगा, ठीक है। आपको बात इतनी याद रखनी है कि ये जो एक्सेलरेशन है ना, ये हर एक पार्टिकल का सेम होगा, क्योंकि पूरी की पूरी रस्सी आपकी एक ही और एक बॉडी एक ही एक्सेलरेशन से मूव करेगी, राइट। तो यहाँ पर ये जो ए में निकल के आ रहा है ये सारे पॉइंट्स का सेम होने वाला है, ठीक है।
नाउ अब इसी को हम लोग थोड़ा सा सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर सारी चीज़ें लिखी हुई हैं और आप जानते ही हैं कि नेट फोर्स बराबर क्या होता है, मास इनटू एक्सेलरेशन, राइट। यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर इस डायरेक्शन में दो फोर्स है, ठीक है, D M G sine theta plus T plus D T. Opposing force है minus T is equal to क्या हो जाएगा आपका, मास इनटू एक्सेलरेशन। क्लियर थी इसी बात। नाउ जस्ट यहाँ पर आप वैल्यू पुट कीजिए, देखिए टी से टी यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगा और इस वैल्यू को हमने यहाँ पर पुट कर दिया है, तो आपको इक्वेशन एक मिल गई। नाउ हमें चाहिए था देखो मैक्सिमम टी, तो जाहिर सी बात है हमने क्या करेंगे यहाँ पर D T upon D theta is equal to zero, तो हमें मैक्सिमम टेंशन मिल जाएगी, राइट। तो जैसे ही आप इसको ऐसा करोगे तो आपको यहाँ पर थीटा की वैल्यू निकल के आएगी sine inverse equal to A upon G. अब प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर ए तो हमें गिवन नहीं है, तो हमें इस ए को करना होगा एलिमिनेट। कैसे करें, राइट। तो आप ध्यान दीजिए, हमारे पास ये इक्वेशन है ये वाली, ठीक है, और हमें पता है कि रस्सी जो है आपकी इस तरह से रस्सी है, यहाँ पे टेंशन है जीरो, लास्ट पॉइंट पर भी टेंशन है जीरो, बीच में कुछ टेंशन थी, और हर एक पॉइंट पर टेंशन क्या होती है, देखो अपोजिट डायरेक्शन में होती है, राइट, पॉइंट से दूर जाना चाहती है। तो जब आप इंटीग्रेट करोगे तो अंदर की सारी की सारी टेंशन हो जानी चाहिए जीरो, बचेगी कौन सी, दोनों टेंशन का लास्ट का डिफरेंस। बट यहाँ पर भी दोनों टेंशन है जीरो, जब आप इंटीग्रेशन करोगे और लिमिट लगाओगे तो क्या मिलेगा आपको, नेट टेंशन जीरो, राइट। तो जैसे आप यहाँ पर देखो इसको इंटीग्रेट करोगे तो ये जो टर्म है, ये तो यहाँ पे दिख रहा है, इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो, राइट। इक्वेशन सेम है। जैसे आप यहाँ पर फिर उसके बाद आप वैल्यू पुट करोगे, क्या देखो मान लेते हैं आपकी जो रस्सी थी, ठीक है, यहाँ पर एंगल जीरो बना रही थी और यहाँ पर मैक्सिमम एंगल था उसका थीटा नॉट, तो आपको क्या मिलेगा, R theta naught is equal to L. Clear थी इसी बात। तो बस आपको इन्हीं वैल्यूज को यहाँ पर लिमिट्स को पुट कर देना है। तो जैसे आप लिमिट पुट करोगे आपको यहाँ पर ए अपॉन जी ऐसे मिल जाएगा और यहाँ से हमें ए की वैल्यू मिल जाएगी जो कि हम लोग यूज कर सकते हैं यहाँ पर पुट करने के लिए, राइट। जैसे आप यहाँ पर इसको पुट करोगे तो आपको मिल जाएगा ये इक्वेशन, जिसके अकॉर्डिंग आपको मैक्सिमम टेंशन का थीटा मिल जाएगा, राइट। तो आई होप इस सवाल से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you and have a nice day.